कामेस मिछचचर विर्मनी सिखाप दिंग्समादियानी धमपद गाथा कथा नंबर 53 या 53 पुफ बगो मिकार माता ये बुद्ध सहित्य में एक बड़े कमाल की बात है कि ससुर ने अपनी लड़के के जो बहू है उसकी पत्नी है उसको माता कहा मिगार को मिगार की माता यानि अपने ससुर की माता विसाखा क्योंकि जो विसाखा थी वो साथ साल की आयू में ही सोतापन हो गए थी जो एक नगर सेठ है धरंज है बद्धिय नगर में अंग राजजय का एक भद्ये नगर है भद्ये जो शद्ध होता है भद्ये माने होता है भद्र यानि कि बहुत अच्छा बहुत साली अंग प्रदेश यानि अंग राजजय उसका एक भद्ये नगर है उसमें धननजय, धननजय का मतला जिन्होंने धन के उपर विजय प्राप्त लिया, नगर सेट, तो धननजय वहां के एक नगर सेट थे, उनकी पुत्री यानि धोती थी विसाखा, विसाखा बच्पन से ही धम्म को सीखने लगी और कमाल की बात है कि साथ साल की छोटी सी आयू में वो सोतापन हो गई, धम्म को इतना ज़्यादा जान गई, राजा पसेंजीत के आगरे पर वो लोग साकेत में आके बसने लगी, साकेत मतलब साक्यों का खेत, क्योंकि साक्य छेतर बोलते हैं उसको जहां साक्य लोग रह गयते थे, साक्य सब्यूगाने वाले साक्य, और खेत का मतलब है छेतर आज की समय बोलते हैं खेत तो साक्या खेत को साक्यत करके बोलते हैं वहां आके वो लोग रहने लगे विसाका का जो विवा है वो जिन लोगों से हुआ यानि पूरन वड्धन उनके पती का नाम था और मिगार उनके ससु का नाम मिगार जो थे वो सेट थे और उनकी जो बेटा था पूरन वढधन पूरन वढधन का मतलब है जो पूरी तरह से बढ़ा हुआ हो तो ये विवा क्योंकि वो सावित्थी में रहते थे और सावित्थी में ये शादी उनकी हुई वो भगवान बुद्ध के वचन या वानी को ध्यान नहीं देते थे ना ही उनका उनमें रुजान था वो किसी और मत में किसी और जगे वो अपना ध्यान लगाते थे विसाखा वहां आई तो दोनों ही चीजें बड़ी अजीब सी हो गए क्योंकि विसाखा तो सोतापन है और सोतापन इस्तिती बड़ी ऊपर की होती है अब साथ जनम और ज़्यादा ज़्यादा होंगे और वो मुक्त हो जाएगी और वहां जो लोग है अभी धम का A, B, C, D भी नहीं जानते तो सम्यक सम या सम्मा सम तो विसाखा के आच्रन को देखते देखते विसाखा के मन की शांती को देखते देखते और विसाखा का जो वैभाता उसको देखते देखते मिगार जो उसके ससूर थे और जो उनका पती था पूर्ण वड़न दोनों को जिग्यासा हुई और वो धम की बारी को धम को समझने का प्रियास कने लगे चोकि चितने भी धमिक लोग होते हैं और धम को जानने वाले होते हैं उनका कहीं कोई पंपलेट कहीं कोई प्रिचार, कहीं कोई लाउड स्पीकर पे या कहीं कोई वीडियो बनाकर या ओडियो बनाकर या भगवान बुद्ध ने अपने रिक्कों को कभी भेजा ऐसा नहीं हुआ कि ऐसे कहते हुए कभी नहीं सुना गया आओ लोगो बुद्ध का मत अपना लो आओ लोगो टुम्हें इतना पैसा देंगे तुम बुद्ध का मत अपना लो बुद्ध की फिलोस्पी को अपना लो आओ लोगों देखो बुद्ध की जो मत है उससे तुम्हें घर मिलेगा या मकान मिलेगा या इसको हम समुदाया बनाते हैं या इसकी राजनीदी बनाते हैं या यहां राजा बनेंगे या इसमें मारकाट मचानी है या ये जो बुद्ध का मत है इसको बहुत बला करना है या बुद्ध का मत ही दुनिया में सबसे स्रेश्ट है या बुद्ध की जो फिलोस्पी है और जो बुद्ध ने बताया है उसके मुकाबले कहीं कुछ नहीं है इससे अच्छा कुछ नहीं है ऐसा वाक्य कभी आपको किसी भी धम्मिक से सुनने को नहीं मिलेगा, भिक्कु से तो बिलकुल नहीं मिलेगा सब लोग धम को देखते हैं, उसका वेवार करते हैं और शांत रहते हैं, कभी किसी को नहीं कहते आपकी इक्षा है आप धम सीखिए आपकी इक्षा है आप धम मत सीखिए धम आपसे कभी नहीं कहेगा कि आपको जवरण जवरजस्ती फोर्सफुली आपको ये धम सीखना पड़ेगा ये अटॉप करना पड़ेगा ये कमाल की बात है कि भारत में समराट असोग के समय में सारा का सारा इरान से लेके और थाइलेंड तक यहां बुद्ध की फिलोस्प्री और बुद्ध का ही सासन चलता था भारत में 12 यूनिवस्टी भी थी, सब कुछ सांती प्रिया था ऐसा कोई सांती नहीं मिलता कि यहां कोई बाद विवाद या जगड़ा या लड़ाई जगड़ा कभी मनुस्य और मनुस्य के बीच में रहा हो और यहां से धम का पतन हुआ तो धम ने अपना विरूद नहीं किया अगर मनुस्य का पतन हुआ तो धम का पतन हुआ धम का कोई पतन नहीं हुआ धम अच्छा था तो लोग इसको यहां से दुनिया भर में लेके चले गए धम सबसे बढ़िया था तो इसने पूरी दुनिया में लोगों ने इसको अडॉप्ट कर लिया यहां के लोगों का पतन हो गया, यहां उनकी मॉरेटी चली गई यहां चोरी, चकारी, वेवचार, हत्या, जूट बढ़ गए तो धम अपने आप यहां से चला गया अब फिट दुबारा से धम आ रहा है तो मिगार माता का वैवार देखके उन्होंने सब ने धम में सरन लिये और धम की बात को समझ लगे विसाका ने धम में बड़े सारे काम किये उन्होंने एक पुबबाराम करके एक मंदर या विहार बनवाया जहां लोग ठहते थे और जहां बहुत भिक्चू सब साधना करते थे पुबबाराम का मतलब है पुबबाराम यानि पूरा आराम इसको पुर्वाराम भी बोलते हैं पुर्वाराम भी करके बोलते हैं तो यहां आराम इसमें सब जड़ा हुआ है आराम बगीचों को या बाग को पाली भासा में बोला चाता है पुब्बा आराम पुब्ब आराम यानि पूर्ब आराम ऐसा उसने वहाँ बनवाया विसाखा समय समय पर समय समय पर बहुत ज़्यादा दान भिक्कू को और भिक्कू संको दियती दे दे लिए एक दिन वो अपने सवच्छे कारे को याद करके और उनको थोड़ा-थोड़ा मूं में अट्रिंग कर रही थी अट्रिंग मतलब गुर्म उना रही थी, बोल रही थी दिश्चु ने देखा कि विसाखा थोड़ा-थोड़ा गा रही है तो उनको बढ़ा ताज्य हुआ बिक्रों के लिये गाना निस्यद होता है और सोतापन मी नहीं का ते, उन्हें जरूत नहीं पर दी तो अपनी जिग्यासा सांत करने के लिए उनने भगवान से पूछा कि भगवान विसाखा गा रही थी, ऐसा कैसे हो गया? वो तो सोतापन है तब भगवान ने ये कहा कि वो गा नहीं रही है वो उदान कर रही है उदान जो सब्ध है एक बहुत कमाल का पालिम है उदान का मतलब है कि उल्लास पूरवक जब कोई बात स्वेम आपके अंदर से निकलती है और सब्धों में बदलती है ऐसे उदान बहुत सारे भगवान बुद के मुह से आए जब भगवान बुद ने जैसे ही धम को हासिल किया तब उनके मुह से अपने आप निकला कि धम कैसा है बहुत वार उनके उदान है उदान की पूरी एक किताब भी है जो खुंदक निकाय का तीसरा गंट है गंट मतलब जहां गाठ बांदी है सारे के सारे जितने भी लिखा हुआ या बोला हुआ या सुना हुआ जो भी चीज़े उसको गाठ बांदी तो वो गंट हो गया बाद में गंट कहने लगे तो ये वो उदान है जो वो बोल रही थी और जो वो कह रही थी तब भगवान बु पाली भासा बहुत धीरे धीरे और बहुत शांती से बोली जाती है ये शांत भासा है इसमें जल्द बाजी अगर आप करेंगे तो इसे पढ़ नहीं पाएंगे ये एक-एक सब्द बहुत आराम से होता है और क्या-करी सब्द जुड़े हुए होते हैं मैं दुबारास गाथा को पढ़ रहा हूँ तो आप ध्यान देंगे अगर रिपीट करेंगे तो आपको समझ में आएए यथापी पुफ रासी महा कईरा माला गुणे बहु एवंग जातेन मचेन कतब बंग कुसलंग बहु रासी जो बोलते हैं रासी का मतलब होता है धेर कहत उसको रासी फल बोलते हैं तो रासी का मतलब पाली भासा में धेर होता है शेबाद में लगा दी अब तो रासी बोलते हैं उसमें रासी हुआ करता था यथापी पुफ रासी महा यथापी मतलब जैसे पुफ रासी का मतलब है फूलों का धेर कैरा माला गुणे बहु कैरा क मतलब है बनाए माला गुड़े माला का मतलब माला होता है जो हम गलें पहते हैं गुड़े का मतलब यहां गुड़ भी होता है और धागा भी होता है यानि कि धागे में फूलों को चुनकर माला बनाए बहु माने बहुत बहु जो सब्द है यह बहुत कमाल का है इसमें बहु म बहु का मतलब है बहुत एवंग जातेन मच्चेन एवंग माने इसी प्रिकार जातेन माने जो जात लेता है जात का मतलब जनम लेता है मच्चेन माने प्राणी यानि कि जो प्राणी जनम लेते हैं इसी प्रिकार जितने प्राणी इसका मतलब यह है कतबंग कुसलंग बहुं कतबंग का मतलब है करना चाहिए कुसलंग बहुं कुसलंग का मतलब है कुसल काम और बहु माने बहुत सारे वो ये कह रही है जो वहाँ वाटरिंग करे थी तो भगवान बुद्ध ने जब अपने सब्दों में उसको बताया तो बताया कि किस तरह से किसी उपासकिया उपासिका को क्या करनी चाहिए जिस परकार एक फूलों का बहुत बला धेर होता है और उसमें मालाएं बनाई जाती हैं, गोती जाती हैं बहुत सारी वैसे ही जो जितने भी प्राणी हैं उन सबको अपने कुसल काम का मालाएं बनानी चाहिए उनकी कुसल कामों को बोतना चाहिए, उनको इखटा करना चाहिए यह इसका सार है, धन्यवाद आप सभी से यह निविदन हैं कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामूँ संगं सरेणं गच्छामूँ दूतियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामूँ दूतियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामूँ दूतियं पी दम्मं मर्सेणं गच्छामूँ दूतियं पी दम्मं सरेणं गच्छामूँ दूतियं पी संगं सरेणं गच्छामूँ गोगियं पी संदम सर्वं कच्छामी, तरतीयं पी बुद्धम सर्वं कच्छामी, तरतीयं पी धंम मर्सर्वं कच्छामी, तरतीयं पी धंम मर्सर्वं कच्छामी, तरतीयं पी संदम सर्वं कच्छामी, तरतीयं पी धंम मर्सर्वं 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 कच् झाल झाल